रहेगा आपके यहाँ का मौसम, कहाँ हो सकती है बारिश और कहाँ आ सकता है तूफान। पूरी न्यूज़ जानने के लिए आप इस video को शुरू से अंत तक लगातार देख लीजिए और वहीं अपने राज्य की mosam ki jankari के लिए आप कमेंट में अपने राज्य का नाम जरूर लिखें और वहीं लेटेस्ट mosam ki jankari के लिए आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें और video को नीचे जो अंगूठे का निशान है उसको दबा के video को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों बात करेंगे संपूर्ण भारत का 26 फरवरी 2020 का पूर्व मौसम का पूर्वानुमान। तो आगामी 24 घंटों के दौरान मौसमी पूर्वानुमान। अगले 24 घंटों के दौरान उड़ीसा, बिहार, झारखंड, पूर्वी और मध्य उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश की उम्मीद है। असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम में भी अगले 24 घंटों में हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम में हल्की बर्फबारी भी एक दो स्थानों पर हो सकती है। वहीं उत्तराखंड के कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश के आसार हैं और एक दो स्थानों पर बर्फबारी का भी अनुमान लगाया जा सकता है। वहीं उत्तरी तटीय आंध्र प्रदेश में भी हल्की से मध्यम वर्षा की गतिविधियां देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों ये है आने वाली 24 घंटों के दौरान मौसम का पूर्वानुमान। अब बात करेंगे पिछले 24 घंटों के दौरान घटित मौसमी गतिविधियां। उससे पहले दोस्तों आपसे गुजारिश है कि आप इस video को लाइक करके शेयर करना ना भूलें और अपने राज्य का नाम कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। तो दोस्तों पिछले 24 घंटों के दौरान ऐसा रहा मौसम। पिछले 24 घंटों के दौरान छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड और पूर्वी उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश दर्ज की गई, जबकि पश्चिम बंगाल और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश देखी गई है। उत्तराखंड में कुछ स्थानों पर हल्की वर्षा हुई है, जबकि जम्मू और कश्मीर में एक दो स्थानों पर बारिश दर्ज की गई है। उत्तर पूर्वी राजस्थान में भी एक दो स्थानों पर हल्की वर्षा हुई है। अरुणाचल प्रदेश और असम में भी छिटपुट जगहों पर हल्की बारिश देखने को मिली है। महाराष्ट्र के विदर्भ क्षेत्र, तटीय ओडिशा और गंगीय पश्चिम बंगाल सहित मध्य प्रदेश में न्यूनतम तापमान में 2 से 4 डिग्री सेल्सियस तक गिरावट हुई है। तो दोस्तों ये था पिछले 24 घंटों के दौरान घटित मौसमी गतिविधियां। अब बात करेंगे भारत के मौसम में बने हुए मौसमी सिस्टम, जो आने वाले कुछ दिनों में भारत के मौसम को बहुत ही ज़्यादा प्रभावित कर सकते हैं।
आने वाले कुछ दिनों में जम्मू व कश्मीर के पूर्वी हिस्सों और लद्दाख पर एक कमजोर पश्चिमी विक्षोभ बना हुआ है। वहीं उत्तर पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार के सटे भागों पर एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र दिखाई दे रहा है और इस सिस्टम से एक ट्रफ रेखा उड़ीसा तक बनी हुई है। और एक अन्य चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र पूर्वी बांग्लादेश और असम पर बना हुआ है। एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र उत्तरी आंतरिक कर्नाटक और आसपास के भागों पर भी बना हुआ है। तो दोस्तों, ये चार तीनों मौसमी सिस्टम जो आने वाले कुछ दिनों में भारत के मौसम में काफ़ी बदलाव ला सकते हैं, जिसके कारण भारी बारिश और तूफान आने की संभावना व्यक्त की जा रही है। तो दोस्तों, ये है पूरे भारत का लगभग 24 से 48 घंटे के मौसम का पूर्वानुमान। इसी तरह mosam ki jankari के लिए आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें और video को लाइक करके और अपने राज्य का नाम कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें।